क्यों आया बा को अटैक? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। कमिंग अप में हमने देखा कि बा जमीन पे गिरी हुई है और बापूजी घबरा गए हैं बुरी तरह से। अब बा गिरी है जमीन पे, मतलब कुछ तो हुआ है, बा को अटैक आया है, बेहोश हुई है, बीपी लो हुआ है, क्या हुआ है, क्योंकि पहले भी बा बीमार हो चुकी है। अब इस अटैक का इस समय आना किस तरफ इशारा करता है, चलिए बात करते हैं। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बा को अटैक आ गया, मगर उससे पहले क्या क्या हुआ? उससे पहले यह हुआ कि काव्या ने बताया vanraj को कि वो कितना प्यार करती है और vanraj के प्यार के लिए ही वो यहां पे टिकी हुई है, नहीं तो कब की चली जाती। और उसके बच्चे के लिए उसके पिता का प्यार उसको चाहिए। vanraj भी प्यार की जो है बात करता है, मगर उसको अपने प्यार पे भी डाउट है कि ये मैं प्यार सच्चा भी करता हूं कि नहीं, क्या मैं अपने प्यार को निभा भी पाऊंगा कि नहीं। तो ये सब चीजें हमने बा के अटैक से पहले देखी और डिम्पी का भी थोड़ा सुधरा हुआ रूप दिखाई दिया। अब जब कपाड़िया हाउस में जबरदस्त drama चल रहा है तो शाह हाउस कैसे पीछे रहे, क्योंकि अनुपमा तो दोनों घरों में चाहिए। तो अब बा को अटैक आया है। अब ये बा को अटैक आना और काव्या का घर में टिके रहने की बात को हमारी तरफ देना, यानी कि हमें समझाना कि काव्या क्यों टिकी हुई है। अब काव्या वहां पे टिकी हुई है vanraj के प्यार के लिए, मगर बा बीमार हो गई है और बा सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से काव्या को ताने सुनने पड़ते हैं। और काव्या ने कहा भी कि बा तो मुझसे नफरत करती है। अब ये बा की नफरत जो है वो काव्या अपनी सेवा से बदलेगी इस पूरी की पूरी सिचुएशन को, क्योंकि जहां तक मुझे लगता है इस बार अनुपमा शाह हाउस में आएगी जरूर, मगर वो दिन रात वाली सेवा नहीं देगी बा को, क्योंकि अनुपमा भी चाहती है कि काव्या सेवा करे, क्योंकि अनुपमा के जाने के बाद काव्या ही तो है जो उनकी बहू है, और अपनी सेवा से बा का दिल जीते। और डिम्पी तो है ही अब थोड़े अच्छे मूड में, तो हो सकता है वो भी दो चार हाथ अच्छे कर ले अपने और बा के नजरों में नंबर बना ले। तो डिम्पी का तो चलो समझ में आता है, डिम्पी बीच बीच में शेड्स बदलती रहती है, मगर काव्या काफी समय से इस घर परिवार के साथ जुड़ने की इच्छा रख के बैठी हुई है और इससे बड़ा मौका काव्या को नहीं मिल सकता।
तो ये जो अनुपमा जब देखेगी कि काव्या सेवा कर रही है तो अनुपमा पीछे हटेगी और काव्या को सेवा करने देगी, ताकि ये हालात जो हैं घर के वो ठीक हो जाए और काव्या को जो चाहती है वो मिल जाए, यानी कि माफी। और माफी जैसे कि अनुपमा हमेशा कहती आई है, कमानी पड़ती है, ऐसे इंस्टेंट माफी नहीं मिलती है, क्योंकि जिसके लिए आपने गलत किया है उसके दिल में भी तो भावनाएं होंगी। या तो वो भगवान हो कि इमीडिएटली माफ कर दे, भगवान भी माफ नहीं करते हैं, भगवान तो बल्कि परीक्षा लेते हैं। तो ये चीजें हैं जिसकी वजह से बा का अटैक जो है इस समय आया है, क्योंकि इस समय शाह हाउस में drama जो चाहिए उसमें बा का रोल बहुत जरूरी है। अगर ऐसे ही सिचुएशन चलती रही, काव्या से नफरत, काव्या को ताने ताने ताने, तो हम सब बोर हो जाएंगे। अब हालात बदलेंगे शाह हाउस के, तो देखते हैं कैसे काव्या बा की सेवा करती है, क्योंकि बा को अटैक काव्या की वजह से ही आया है। जितना स्ट्रेस बा ने लेना था वो ले लिया, अब उसकी समझ से बाहर है, इसलिए उसको अटैक आया है और इसकी वजह वो काव्या को ही बताएगी। इनिशियली जो उसका होगा रिएक्शन, मगर उस रिएक्शन को भी काव्या समझेगी और बा को ठीक करेगी। तो देखते हैं क्या होता है, क्योंकि इसकी जो दूसरा पहलू जो मुझे नजर आ रहा है, एक तो ये सेवा वाला आ रहा है जो बहुत ही ज्यादा बिना ड्रामे के है, काव्या को ताने सुनने पड़ेंगे, वो आ रहा है। दूसरा ये आ रहा है मुझे अपने दिमाग में कि बा जो है इसकी वजह जो काव्या को बताएगी और vanraj को कहेगी कि इसको घर से निकाल, यही है तेरी मां को मारने वाली, ये भी हो सकता है। तो ओवरऑल अगर कहें तो ये अटैक की वजह सिर्फ और सिर्फ काव्या ही है, अच्छे में या बुरे में, किसमें जाएगी ये वजह ये नहीं पता, मगर काव्या की वजह से ही बा इस सारी सिचुएशन को रखेगी और वही बोलेगी कि इसकी वजह से मुझे अटैक आया है। अब इम्तिहान होगा vanraj का, तो देखते हैं कैसे आगे बढ़ते हैं, मगर ये दिखाई दे रहा है दोस्तों। क्या कहते हो आप इसके बारे में, कमेंट कीजिएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.